आज ही से जीवन के हर बल का आनन उठा लो आज ही से मन की एक नई शांती पालो समय आ गया पदलने का समय आ गया कुछ करने का अब उठा लो आनन प्रते दिन के जीवन का मैं बदलती रही हूँ 25 साल पहले मैं जो थी उससे आज मैं बहुत भिन हूँ प्रिय प्रभू मैं भिन हूँ मैं शेह तितली की स्थिती तक पहुँच रही हूँ वे जब सारी चीज से गुजरती हैं वो पतंगा स्थिती और डाली के पीछे वाली स्थिती और कोई में जीना, फिर तरल हो जाना, अन्प में वे कोई से निकलने के लिए संगर्श करती हैं, फिर वे तितली बनती है केवल कुछ दिनों के लिए क्या आप जानते हैं कि तितली का जीवन लंबा नहीं हो ता कौन जाने कितने दिन का होता है ये तो कहीं कितने दिन का तीन दिन टिटली तीन दिन जी तो पता कि मेने क्या पता लग या आप यहां से कुछ करने की तयारी में हैं इसर्णापके लिए हाँ आरा है सो मुझे खुशिए कि मेरी कुछ समस्याय शेश अर्थार्थ में कुछ दिन और रहूंगी हाँ मैं अब भी क्रिमी जैसी हो जाओं बुरा नहीं लगे इससे पता चलता है कि मेरा भी समय नहीं आए अब एक बात बताती हूँ जिससे मैं सह नहीं सकती जब मैं गल्ती करती हूँ और शमा मांगती हूँ तो ये मुझसे सहन नहीं होता कि वे कहें कि शमा किया और हफ्तों मेरी उपेक्षा करते हैं जो कि मानो मेरी और चीक चीक कर कहता है मैं बदला लूँगी इसकी खीमत वसूल करूँगी लोहे के चने चबवा दूँगी जब मुझे आफिस में किसी को सुधारना होता है खास करे दिक कडाई से सुधारना होता है तो मैं मार्क से हटकर भी उन्हें मालूम करा देती हूँ कि मुझे उन पर क्रोध नहीं है जहां तक मेरा संबंदे वो समाप्त है और हम आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि मेरे जीवन में कोई कई दिन तक मेरे साथ ऐसा करता रहा और मुझे उससे ग्रिनाथी मैंने इससे सीखा कि हम ख्षमा करें और प्रभू कहे भूल जाएं किसी भी प्रकार का दोशन किसी के सिर्व पर ना रखे और ना कभी कबार उसका हलका सा उलेख करते रहे क्या आज यहां कोई मेरी बात सुन रहे आप यदि ख्षमा करें तो ख्षमा उदार हो और ख्षमा संपूर्ण हो लोगों को सताईए मत मैंने एक्षमा किया मगर तुमसे बात नहीं करूँगा मैं एक्षमा करता हूँ मगर मैं उस कमरे में नहीं आऊँगा जहां तुम होगे मैं एक्षमा करती हूँ मगर आज बिस्तर में मुझे चूना नहीं मैं क्रोधित नहीं, मैंने हफ्ता बार खाना नहीं बनाया क्योंकि मेरी तबिया ठीक नहीं थी कम ओन गलतियों अध्याय छेई पद एक को देखिए हम आँ चलते अपनी पीड़ा को नश्चना करें, लोग आपके प्रती जो करते हैं उससे सीखिए कि औरों के प्रती क्या नहीं करना चाहिए वो आपको कटू न बनाने पाए, वो आपको उत्तम बनाए परमेश्वर बड़े कामों के लिए आपको तैयार कर रहा है, मगर आपको जानना चाहिए कि लोगों से कैसा बरताओ करना चाहिए हमारा बरताओ प्रभु के लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये अधिक तो हमारे चरित्र के बारे में बताता है गलतियों अध्याय छे पदेक कहता है, भाईयों येदि कोई मनिश्यों किसी अपराद में पकड़ा भी जाए तो तुम जो आत्मिक हो अर्था जो आत्मा की प्रतिक्रिया और नियंत्रण में हैं, तीन चीजे करेंगे विस्तृत बाइबल कहते हैं तीन चीजे उसे सही करें, अर्थे सुधारें प्रतिदान करें, उसके साथ काम करें और समस्याओं को सुलजाएं और पुनह स्थापन करें तीन चीजें उसे सुधारें, प्रतिदान करें, पुनह स्थापन करें हम तो सब को सुधान चाहेंगे, मगर उसका तो वह यंत होता है ना प्रतिदान है और ना पुनह स्थापन है देखिए, ये मेरे लिए महत्वपूर्ण है, मैं हाल में इसे देखती रही हूँ नम्रता के साथ ऐसे को संभालो और अपनी भी चौक्सी रखो कि तुम भी परिक्षा में ना पड़ो और पद्दो देखे तुम एक दूसरे के भार उठाओ और इस प्रकार मसीह की व्यवस्था को पूरी करो, जो की उसके प्रेम की व्यवस्था है एक और चीज मुझे बरदाश्ट नहीं होती कि लोग मेरी राय को मान नहीं देते हैं, यदि वो उनकी राय से भिन हो क्या आपको ग्रुणा नहीं आती जब आपकी राय उनकी राय से भिन्नों और वीयू बरत्ति जैसे कि आप किसी दूसरे ग्रह से आए हैं कि वल इसली कि आप नहीं सोचते जोवे सोचते हैं क्यों आपने ऐसा क्यूं सोचा क्योंकि मेरी सोच पर मुझे अधिकार है तो इस कार थे कि मुझे दूसरों के राय को मान देना चाहिए है न? आप लोग वहाँ जाग रहे हैं न? और मुझे अच्छा नहीं लगता है यह दि लोग देर से आएं सो मुझे सुनिश्चित करना है कि मैं समय पराऊ मुझसे छुटाई सहन नहीं होती छुटी-छुटी बातों को लेकर हंगामे करना कि आपने यह किया, आपने वो नहीं किया, वो नहीं किया सो मैंने डेव से पूछा कि कौन सी बाते आपको अच्छी नहीं लगती मैंने अपनी बेटी से भी पूछा उसने का बातों में कितनी सच्चाई बरतों मैंने सोचा एक मिनिट रुखना शायद मैं नहीं जाना चाहती मैंने सवेरे आप से कहा था कि डेव बहुत देर तक कोई सोच नहीं सके मेरा कागस खत्म हो गया उन्होंने का एक चीज से उन्हें घुना आती कि जब वे किसी से बाते करते हैं और वो सुन नहीं रहा हो इसका तातपर यह है आप जो बोल रहे हैं उसका मेरे लिए कोई मूर्जीन नहीं है डेव और मैं बहुत से लोगों के साथ घुमें जो मेरी हर बात पर खीचे रहते हैं और उनका व्यवार बताता है कि उनकी बातों का कोई मूली नहीं क्योंकि लोग उनी के साथ संबन चाहते हैं जिने वे महत्वपून समझते हैं एक बात सुन लीजे इस सेवकाई में डेव मायर उतने ही महत्वप के हैं जितना कोई और वे तो यूही यहां उपर आकर सदा लोगों के सामने रहना नहीं चाहते वरना डेव के बिना तो इस सेवकाई का ये रूप नहीं होता जो आज है वे आर्थिक विशे को संबालते हैं मुझे संबालते हैं जो की बहुती बड़ा काम है वे मेरे छत्रे में जहा जातियों साथ आते हैं मेरे ख्याल से यहां उपर आकर ये काम करना आसान है बज़ा इसके कि वहाँ बैटकर मेरे भाशन को सुनना वे सदा एक ही चीज पर हसते हैं सैंडी जोड़ा यहां आना मायर परिवार की बारे में हमार चीज का पता करने कि आप हमसे सही बरताओ कर सकते सैंडी मैं चाहतनी की लोगों के तुम्हारी प्रति बरताओ की और जुतों में पसंद नहों ध्यान देना शुरू करो और उसका लेखा रखो पिर उस पर प्रातना शुरू करो परमिश्वर यह चीजे दूसरों के प्रतिना करने में मेरी मदद कर मेरे लिए इसे करोगी नही भूल जा तुम अपने लिए इसे करो आगे बढ़ो लेकिन मेरे बारे में नहीं नहीं वरना मुझे एक शुब्दता पर अपने टेप सुनने पड़ाए किसी से मेरी बाट्चीत के बीच में कोई बाधाय तो मुझे अच्छा नहीं लगता मगर इस छेत्र में मेरे एक छोटी सी समस्या है तो इससे मुझे सीख मिली कि आपके बात्चित के बीच में बाधा का हम पर क्या प्रभाप परता है इसमें मुझे उन्नेती मिली क्योंकि मुझे सबक इससे मिला कि कोई मेरे साथ ऐसा करें तो मुझे कैसा लगेगा मुझे ये भी अच्छा नहीं लगता जब लोग परमेशर की दिखुई वस्तों को संभालते नहीं कस्ठ होता है नकारत्मक लोग मुझे पसंद नहीं लोग अच्छे लगते हैं नकारत्मता नहीं क्योंकि मैं सकारत में व्यक्ती हूँ जो हर बात का नकारत में जवाब देता है उससे निपटना मेरे लिए कठीन है मुझे ये भी अच्छा नहीं लगता जब मुझसे छोटी सी भूल भी हो जाए वे वुंगली उठाता हैं दया देने के बजाए आमीन अपनी पीडा को नश्चना करो कुलूसियो 3.19 में आये वहाँ चले कुलूसियो 3.19 कहता है पतियो अपनी पत्नी से प्रेम रखो उनसे प्रेम भाव दया की भावना रखो उनके साथ कठोर या कडवे या बदले की भावना ना रखो स्पश्टे कि यही चीज स्त्रियों पर भी लागू होनी चाहिए पती अपनी पत्नी पर कटू क्यूं हो या एक स्त्री अपने पती पर कटू क्यूं होगी उनके खटू होनी का सबसे बड़ा कारण मैं बताओ क्योंकि जो आपकी साथ रिष्टे में है वो आपकी आशाओं को परिपूर्ण नहीं करता एक मात्र समस्य यह हैं कि वे नहीं जानते कि आपकी आशाओं क्या है कभी-कभी हम लोगों से आशा करते हैं कि वे हमारे लिए कुछ करेंगे जो केवल प्रभू कर सकता है अक्सर हम लोगों से आशा रखते हैं कि हमें हमारा मूली देंगे किन्तो केवल परमीश्वरी से कर सकता है हम लोगों से बिगड़ते क्योंकि हमें जो चाहिए वे समय पर नहीं दे रहे हैं किन्तो हमें भी चीजें गलत कारणों के लिए चाहिए आपको पता देना चाहिए कि आपको क्या चाहिए संचार कीजिए उन्हें मन को पढ़ने वाले ना समझे कभी-कभी हम लोगों पर कटू हो जाते हैं क्योंकि वे हमें सुखी नहीं कर रहे हैं अब जो मैं कहने वालियों से ध्यान से सुनी हमारा सुख भीतर से आता है ये किसी और का काम नहीं कि आपको सुखी करे मैं नहीं जानती में ससैमत हूँ कि नहीं हाँ मुझे प्रती थी कि डेव को मेरी खुशी को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए मगर मैं उनसे सदा सुखी पाने की आशा नहीं कर सकती क्या होता है यदि सोमवा रात को मैं उनसे एक काम करवाना चाहू और वे कहें नहीं नहीं सोमवा रात को मैं फुटबॉल देखूंगा इसकी तो मुझे आशा ही नहीं थी और अचानक मेरी आशा हैं चूर चूर हो गई सारी बाते और उलज गई अब मैं कह सकती हूँ कि देखिए आप मुझे सुखी नहीं कर रहे हैं या मैं सुखी होने का निर्ने कर सकती हूँ आमिन कमान सो मत जाना आप मैंसे कितने मेरे साथ हैं चांते हैं हम लोग दूसरों पर कितने निर्भर हैं कि वे हमें सुखी करें किसी और से आशा मत रखें कि वे आपको सुखी करेगा आप सुखी हो जाएए आपको सुखी करने के लिए किसी और को खोजने की बजाए आप प्रती दिन सबेरे उठकर देखे कि आप कितनों को सुखी कर सकते हैं और जब आप दूसरों को सुखी करेंगे परमीश्वर आपको सुखी करेगा यही प्रगति का नियम है आप एक बीज बोई है फिर कटनी काटिए यह शायद कोई पुरिश अपनी पत्नी के प्रती कटू इसलिए कि वो उसकी तरह सुन्दर नहीं लगती वो शादी की समय जितनी सुन्दर थी उतनी अब नहीं काम में व्यस्त मेरी सेकरेटरी की तरह भी नहीं यही सच्चा जीवन है अभी नहीं हम फिल्मी सितारों की तरह नहीं मेकप के साथ विस्तर से नहीं उठते हैं यह फिल्मी अभी नेत्रिया जब जाकती है तब कैसी दिखती होंगी गड़ नाइट जाकते ही उनका पहला काम है परस पर चुमबन लेना डेव मुझे नहीं चुमते जब मैं सोकर उठती हूँ नाटकिये जीवन और सच्चे जीवन में अंतर को समझना चाहिए आप महिलाओं में से कुछ इन बेवकूब बनाने वाले नाटकों को देखती है और फिर आप इस सपनों की दुनिया में जीने लगती हैं और किसी चीज से आपको तुर्प्ति नहीं मिलती मुझे देखिए कट्टुता अकसर शुरू होती है छोटी छोटी खीजों से जिनका हम अंत नहीं करते आपके जीवन में शायद ऐसे विशे हैं जिनका आपको बिलकुल अंत कर देना चाहिए क्योंकि आपके पास उसकी की आपके प्रती सारी अन्याय रेकॉर्ट पर रंकित हैं उसे आपको पोच कर साफ कर दिना चाहिए अपने कंप्यूटर पर जब मैं कोई काम कर चुकती हूँ एक छोटा सा ट्रैश कैन वहा है जिसमें मैं अपनी फाइल की सारे विश्यों जो में रखती हूँ डाल देती हूँ एक बारी दिए उसमें डाल दिया तो मुझे फिर कभी वापस नहीं मिल सकता आप में से कुछों के जीवन मैंसी कोई बात है जिसे आपको लिटल माउस को डाल देना चाहिए आपके पास कंप्यूटर नहीं हो तो आप समझेंगे मैं पागल हूँ और आपको उसे फाइल से हटा देना चाहिए अपने डिस्क से उस ट्रैश कैन में फिर उसे छोड़ दीजे उससे छुटकारा पाईए बढ़िए भूल जाईए और आगे निकलिए उसके बात सोचना छोड़िए उसके बारे में बाते ना करें उससे किसी को सताना छोड़िए अपनी पीडा को नस्टना कीजे ये संभाव नहीं कि आप जीवन काट ले और आपको दुखदर्थ का नुभवनअ हो ना करें आपको भावनात्मक पीडा होगी रिश्तो में पीडा शारिरिक पीडा मानसिक पीडा आर्थिक आत्मिक नौकरी की इत्यादी परंतु ईश्यू ने कहा था योहना 6-12 में बचे हुए टुकडे बटोर लो की कुछ फेका ना जाए ये रोबदार बात है टुकडे बटोर लो जब कभी आपको पीड़ा हो प्रभु को दे दीजे अक्सर प्रभु हमें चीजों में से गुजरने देता है कि हम जाने कि अन्य लोग जो इन चीजों से गुजर रहे हैं उनकी सेवा कैसे करें आपको एक बात बताती हूँ मेरी और देखिए सुन्दर औरत अगर तुम्हें प्रभु के प्रयोग में होना है तो थोड़ा सा अनुबह होना चाहिए क्योंकि अनुबह होई कर्मचारियों की प्रभु बाट जो रहा है मेरी बात सुनी आपने परमेश्वर पहले हमें बुलाता है और हमें तयार करता है पिर उस बुलावे में हमें छोड़ता है परमेश्वर बड़े-बड़े काम करने के लिए कितने लोगों को बुलाता है कि इन तो वे तयारिक इस्तीति से नहीं गुजरते हर दर्द भरी बात से, हर कठिनाई से वे भागते हैं हर कठिन रिष्टे से हर कठिन नौकरी से, हर मुश्किल से भागने में ही वे अपना सारा जीवन बिता देते हैं यदि एक पास्टर उन्हें सुधारता है तो वो दूसरे चर्च में चले जाते हैं यदि किसी प्रचार या शिक्षन के दायरे में हो जो उने थोड़ा बहुत कड़ा लगे तो वे और किसी की सुनते हैं जो उनकी मन चाही चीज बताता है ये सच है ना बाइबल की कहें अनुसार हर चीज आपकी हो सकती है दूसरों के पास जो है उसे डाहा मत कीजे जब तक कि आप वो न करें जो उन्होंने क्या उसे पाने के लिए प्रभू उन्हें मुसे ज्यादा आशीज दे रहा है बक्वास है उन्होंने सही बीच बोई है आमेन मैं इसे फिर कहना चाहूंगी परमेश्व ने बहुत से लोगों के जीवन में बुलावा भेजा है मगर आपको अनुभाव प्राप्त होना चाहिए एक बात मेरी सुन लीजे अनुभाव बहु मूलिये वस्तु है बाइबल इश्यू की बारे में भी कहती कि वो आदे उधार करता बनने को तैयार था अपने अनुभाव के माध्यम से ये इब्रानियों अध्याय पांच आठ नौ में है कि और पुत्रों होने पर भी उसने दुख उठा उठा कर आज्या माननी सीखी जीवन के विभिन अनुभावों द्वारा और सिद्ध बनकर सदाकाल के उधार का कारण हो गया आप मेरी बाते सुन रहे हैं आपको कुछ अनुभाव होना चाहिए आपको मालुम होना चाहिए कि पीड़ा क्या होती है ताकि दुख्यारों को सही सेवा बाट सके आमीन मैं बताती हूँ अनुभाव जिसकी मैं बात कर रही हूँ वही अभिशिक्त, शिक्षन और प्राणहीन सिद्धान्त के बीच का अंतर है क्योंकि बहुत से से लोग है जो बताते हैं कि वेजों को जानते हैं वो कहीं किसी पुस्तक से पाया और जीवन में उन्हें लागू करना वे नहीं जानते मैं नरग जाकर लोट आयों मैं जानती हूँ कि मैं क्या बोले है आमीन मैं त्याग दी गई मेरे साथ यह अंदूर वैवार हुआ एक शादी हुई जिसमें मेरे पती ने मुझे ठग लिया और दूसरी स्त्रियों के साथ गूमता रहा मुझे सहारा नहीं दिया मैं जानती हूँ कि अके लिए रहना किसे कहते हैं जहां मदद को कोई नहीं भै भी तो ना किसे कहते हैं मैं जानती हूँ मैं ये भी जानती हूँ और ये भी जानती हूँ कि परमीश्वर के बचन का आस्रा लेना किसे कहते हैं और प्रभु के आग्या का पालन करना डट कर यही सही शब्द यहाँ पर डट कर आप इसे इकात सपता करकी आशा नहीं कर सकती कि परमीश्वर जीवन भर के बुरे चुनावों को रातराच सही कर देगा अब मेरी शादी हुए पैतिस साल हो गए एक अद्बुत पुर्ष्य शादी हुए और मेरा प्रेम प्रति दें बढ़ता ही जाता है मेरे चार बच्चे है पवित्रात्मा में बब्तिसमा लिये हुए सभी सेविकाई में काम कर रहे है सब विश्वासियों से विवाहित परमीश्वर की आशिश ने मुझे हर ख्षेत्र में धन्ही किया है मैं बह। सुकी हो इतना कि सहन नहूँ मेरा विश्वास है कि आज का संदेश सुन कर आप लोगों को इसी वक्त प्रार्थना करके किसी को शमा करना होगा बदले की भावना हटानी होगी, कड़वाहट दूर करनी होगी और शुरुवात होती है निर्ण ऐसी और जब आपको सही ना भी लगे तो भी आपको सही करना होगा आपको गलत महसूस हो तो भी आप सही करने ने ले सकते हैं आज मैं आपको प्राथना में ले चलूँगी और फिर प्रोसाहित करूँगी कि प्राथना आरंभ करें कि प्रभू आपके दुश्मनों को आशीश दे बाइबल के अनुसात करें उनकी बुराई ना करें नकारात्मक्ता में उनके बारे में बातें ना करें प्रार्थना करें कि जो सही तरीका है उसे प्रभू उनसे निप्टे और उन्हें आशीश दे तब आपकी अंदर नयापन और ताजापन पनपेगा जो आप में अत्याधिक आनन लाएगा और जिन्होंने आपको चोट पहुचाए आप उन्हें प्रभू के हाथों सोपएंगे ताकि वो उनसे निपट सके तो आएए इसी वक्त प्रातना करें परमिश्वर पिता मैं मांगती हूँ कि आप उन्हें सब को छुएं जो इस कारेक्रम को देख रहे हैं जिन्में एक शमाहींता, कड़वाहट और दूसरों के प्रती द्वेश की भावना है या जिन्हें दूसरों पर क्रोध है किसी कारणवश हम जानती हैं प्रभु की भावात्पक रूप से इसे करना कठीन है लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप एक विशेश महिमा दे इसी वक्त मैं मांगती हूँ कि आप लोगों के रिदय तक जाएं, उस गहराई तक जहां सिर्फ आप जा सकते हैं और उनके घावों को चंगा करें, उन चोटों को चंगा करें, और चंगाई की दवा उंडे ले इसी वक्त आपका ध्यनिवात प्रभु कि आप आज लोगों को महिमा देने कि उनके रिदय से ना सिर्फ पुरानी घावों मिट जाएं वरन विशिश महिमा दें कि वे दुश्मन के लिए प्राथना कर सकें, उनके बारे में न कारात्मक बातें न कहें मेरा विश्वा से प्रभु की आप उनके जीवन में न्याये लाएंगे मैं आपसे मांगती हूँ प्रभु की लोगों को दुगनी आशीश दें उनकी पिछली समस्याओं के लिए इश्व के नाम में आमेन ठीक है मुझे प्रतिती की आपके लिए नहीं शुरुआत है आपसे मिलने की फिर आशा है